हेलो नमस्कार दोस्तों, मध्य प्रदेश की लेटेस्ट न्यूज़ ब्रेकिंग ताजा अपडेट लेके आ गया हूं। अगर आप मध्य प्रदेश में कहीं पर भी रहते हैं तो वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा। दोस्तों मध्य प्रदेश के कोरोना वायरस को लेकर काफी बड़ी अपडेट आई है। वही दोस्तों मध्य प्रदेश के किसानों को लेकर भी काफी अच्छी खबर लेके आया हूँ। साथ में गरीबों को राशन को लेकर भी जो है काफी बड़ी अपडेट आई है और साथ में दोस्तों नौकरी को लेकर भी जो है मध्य प्रदेश में रिजल्ट और नौकरी को लेकर भी काफी बड़ी अपडेट आई है। और वहीं पेट्रोल प्राइस और साथ में डीजल प्राइस को लेकर भी काफी बड़ी अपडेट आई है और साथ में सोने के प्राइस को लेकर भी जो है काफी बड़ी अपडेट लेकर आया हूँ। और वही दोस्तों मध्य प्रदेश के मौसम में भी भारी बदलाव देखने को मिलेगा। आपके यहाँ पर कैसा रहेगा मौसम वो भी पूरी जानकारी बताऊंगा। तो दोस्तों इस वीडियो को आप पूरा लास्ट तक जरूर देखिएगा। वही दोस्तों आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, इस वीडियो को जल्दी से लाइक कर दीजिए, इस चैनल को लाल वाला बटन दबाकर सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ में घंटे के आइकन को दबाकर ऑल पर क्लिक कर दीजिए और हमें कमेंट करके बताइए कि आप मध्य प्रदेश के कौन से जिले, गाँव या शहर में रहते हैं, यानी कि आप मध्य प्रदेश में कहाँ पर रहते हैं, कमेंट करके जरूर बताइए। तो दोस्तों मध्य प्रदेश में कई इलाकों पर जो है कोरोना के काफ़ी केसेस देखने को मिले। बताया जा रहा है कि पिछले चौबीस घंटों के दौरान तिरानवे नए मरीज सामने आए और इसमें दोस्तों बारह ऑक्सीजन पर है और सबसे ज़्यादा जो है तैंतीस मरीज भोपाल में, जिनमें दोस्तों छह ऑक्सीजन पर है। वहीं इंदौर में भर्ती तीन है और साथ में दोस्तों बताया जा रहा है कि अब तक दस लाख चालीस हज़ार पाँच सौ तिरसठ लोग जो है कोरोना संक्रमित हो चुके हैं। इनमें से दस लाख उनतीस हज़ार अस्सी मरीज ठीक भी हो चुके हैं, जो कि दोस्तों बताया जा रहा है कि काफ़ी अच्छी खबर है। और छब्बीस जिलों में कोई भी केस नहीं आया है। मध्य प्रदेश के बताया जा रहा है कि अशोकनगर, भिंड, बुरहानपुर, छतरपुर, छिंदवाड़ा, दतिया, धार, डिंडोरी, गुना, हरदा, कटनी, खंडवा, खरगोन और साथ में मुरैना, नीमच, निवाड़ी, पन्ना, रीवा, सतना, शाजापुर, श्योपुर, शिवपुरी, सीधी, टीकमगढ़, उमरिया जिले शामिल है। इन जगहों पर भी एक भी केसेस देखने को नहीं मिला, तो कि दोस्तों इनके लिए काफी अच्छी खबर ही है। वहीं दोस्तों अगली न्यूज आ रही है मध्य प्रदेश के किसानों को लेकर। पीएम किसान ई केवाईसी अब दो मिनट में कर सकेंगे पूरा, वही भी घर बैठे अपने मोबाइल से। दोस्तों बताया जा रहा है कि चार राज्यों में बीजेपी की सरकार आने के बाद जो है अब सरकार होली के बाद जो है बारह करोड़ से अधिक किसानों को तोहफा देने जा रही है और होली के बाद किसानों के खाते में ग्यारहवीं किस्त का जो है दो हज़ार रुपये आएंगे। वही लेकिन आपको ये जानना बेहद जरूरी है कि ये ई केवाईसी पूरा किए बिना जो है आप अप्रैल और जुलाई की दो हज़ार रुपये की किस्त खाते में कैसे आएगी। तो मैं बता दूं पीएम किसान पोर्टल पर जो है ई केवाईसी शुरू हो गई और बेहद ही आसानी से जो है आप अपने घर बैठे मोबाइल या लैपटॉप पर यह प्रक्रिया पूरी कर सकते हैं। इसके लिए कहीं आपको जाने की ज़रूरत नहीं। इसके लिए अगर आपको किस्त बिना किसी रुकावट के पाना है तो इकतीस मार्च से पहले जो है ये काम पूरा कर ले। दोस्तों इसके लिए आपको सबसे पहले P M Kisan dot government dot in portal पर जाना होगा वेबसाइट पर, और दाएं हाथ पर आपको इस तरह के टैब्स मिलेंगे। जब सबसे ऊपर ई केवाईसी लिखा होगा इस पर क्लिक करना होगा और दोस्तों उसके ऊपर क्लिक करने के बाद जो है आप अपना जो है आधार से जो है लिंक मोबाइल नंबर डालें और ओटीपी डालें और फिर सब कुछ यहाँ पर जो है ई केवाईसी करना जो है पूरी तरह से हो जाएगा। आप देखते ही उस पेज को समझ जाओगे। तो दोस्तों आप भी जल्दी से ये जो ई केवाईसी वाली प्रोसेस कंप्लीट कर लीजिए, नहीं तो आप जो है इकतीस मार्च के बाद जो है पीएम किसान के आने वाली किस्त नहीं लाभ ले पाओगे। वही दोस्तों अगली न्यूज़ की बात की जाए तो वो आ रही है हर पखवाड़े पर मिलेगा गरीबों को राशन। दोस्तों शासकीय उचित मूल्य की दुकानों में की जाने वाली गड़बड़ियों पर लगाम लगाने के प्रयास में मध्य प्रदेश में जो है हित ग्राहकों को महीने में बार दो बार खाना वितरण किया जाएगा। गौरतलब है कि बीते करीब डेढ़ साल से केंद्र और राज्य सरकार की ओर से पृथक और पृथक राशन दिए जाने की योजनाएं चल रही है और कोविड की वजह से प्रत्येक हितग्राही को जो है महीने में दो बार खाद्य प्रदान जो है प्रदान किए जाने की योजना करीब डेढ़ साल से संचालित है, लेकिन आम हितग्राही को इस बार जो है बहुत ही अधिक जानकारी नहीं है, जिसकी वजह से उनकी उनका जो है पूरा खाद्यान्न नहीं मिल रहा है। गोलमाल करने में दोस्तों माहिर दुकान संचालक उनके महीने में एक बार खाद्यान्न जो है देकर बचे अनाज को कालाबाजारी करते हैं और गरीब और अशिक्षित हितग्राही को पता भी नहीं चलता कि उनके जो है हक की कोई और मार रहा है। और दोस्तों नई व्यवस्था के तहत जो है निर्देश दिए गए हैं कि अब राशन की दुकान संचालक को हर महीने की पंद्रह तारीख तक प्रदेश सरकार की ओर से प्राप्त जो है राशन का वितरण किया जाना चाहिए। इसके बाद दोस्तों सोलह तारीख से जो है महीने के अंत तक की केंद्र की ओर से जारी खाद्यान्न का वितरण करेगा। यह आदेश दोस्तों जो है तत्काल प्रभाव से लागू कर दिया गया है। यानी कि दोस्तों अब मध्य प्रदेश सरकार और साथ में जो है केंद्र सरकार की ओर से मिलने वाले राशन जो है अब आधे आधे दिए जाएंगे। पंद्रह दिन पहले एक मिलेगा और पंद्रह दिन बाद जो है दूसरा मिलेगा। तो बहुत ही अच्छी खबर है। वही दोस्तों अगली न्यूज़ की बात की जाए तो वो आ रही है मध्य प्रदेश के पेट्रोल प्राइस को लेकर। बताया जा रहा है कि भोपाल में पेट्रोल एक सौ सात पॉइंट तेईस रुपये प्रति लीटर और डीजल बताया जा रहा है कि दोस्तों दस पॉइंट सत्तासी रुपये प्रति लीटर पर मिल रहा है। और वहीं दोस्तों इंदौर की बात की जाए तो इंदौर में पेट्रोल एक सौ सात पॉइंट पच्चीस रुपये प्रति लीटर और डीजल नब्बे पॉइंट इक्यानवे रुपये प्रति लीटर पर मिल रहा है। ग्वालियर में पेट्रोल एक सौ सात पॉइंट बारह रुपये प्रति लीटर और डीजल नब्बे पॉइंट सतहत्तर रुपये प्रति लीटर पर मिल रहा है। जबलपुर में पेट्रोल एक सौ सात पॉइंट तेईस रुपये प्रति लीटर और डीजल नब्बे पॉइंट बारानवे रुपये प्रति लीटर मिल रहा है। रीवा में पेट्रोल एक सौ नौ पॉइंट इकहत्तर रुपये प्रति लीटर और बताया जा रहा है कि डीजल तिरानवे पॉइंट सोलह रुपये प्रति लीटर मिल रहा है। उज्जैन में पेट्रोल एक सौ सात पॉइंट इकतालीस रुपये प्रति लीटर और डीजल इक्यानवे पॉइंट जीरो छह रुपये प्रति लीटर मिल रहा है। वहीं दोस्तों आप हमें कमेंट करके जरूर बताएं कि आपने जो है पिछले दो दिनों के दौरान कितने रुपए का जो है प्रति लीटर पेट्रोल भराया है। वहीं दोस्तों अगली न्यूज़ की बात की जाए तो गोल्ड प्राइस को लेकर आ रही रूस और यूक्रेन के बीच चल रहे युद्ध का असर सराफा बाजार पर भी पड़ रहा है। सोने और चांदी के रेट में लगातार उतार चढ़ाव देखने को मिल रहा है और कल की तुलना में आज सोने की और चांदी के दामों में मामूली दर्ज किया गया है। और बताया जा रहा है कि दोस्तों जो है भोपाल में बाईस कैरेट सोने के दाम अट्ठावन हजार आठ सौ सत्तर रुपये प्रति दस ग्राम और चौबीस कैरेट सोने के दाम इकसठ हजार आठ सौ दस रुपये प्रति दस ग्राम है। और बाईस कैरेट सोने का दाम जो है वहीं दोस्तों चांदी की बात की जाए तो चांदी पे नजर डाले तो बताया जा रहा है कि एक किलो चांदी जो है सतहत्तर हजार छह सौ रुपये किलो पर बिक रही थी। वही दोस्तों आज जो है चौहत्तर हजार सौ रुपये के हिसाब पे बिकेगी। और बताया जा रहा है कि दोस्तों चौबीस कैरेट सोना और जो है बाईस कैरेट सोना पर भी लगातार उतार चढ़ाव देखने को जारी मिल रहा है, क्योंकि दोस्तों आप सभी को पता होगा कि रूस और यूक्रेन के बीच युद्ध चल रहा है और इसी युद्ध की वजह से जो है काफी ज्यादा जगहों पर महंगाई देखने को मिल रही है। और बताया जा रहा है कि पेट्रोल और साथ में दोस्तों जो है गोल्ड प्राइस इन जगहों पर भी काफी ज्यादा जगहों पर इनमें जो है प्राइस में इजाफा देखने को मिला। वही दोस्तों अगली न्यूज़ की बात की जाए तो मध्य प्रदेश में जो है एक अप्रैल से शुरू होगी यूजी की परीक्षाएं, जून में आएंगे रिजल्ट। और बताया जा रहा है कि दोस्तों एमपी कॉलेज में जो है मध्य प्रदेश में कॉलेज की परीक्षा को लेकर बड़ी खबर आ रही है। दरअसल उच्च शिक्षा विभाग हायर एजुकेशन डिपार्टमेंट के आदेश के मुताबिक दोस्तों कोरोना संक्रमितों की पीजी छात्रों के परीक्षा के बाद जो है विशेष तौर पर परीक्षा कराई जाने का ऐलान किया गया है, जिसके बाद अब उनका कार्यक्रम जो है जारी कर दिया गया है और कोरोना संक्रमित बच्चों को विशेष परीक्षा तेईस मार्च से शुरू होगी। इसमें पीजी के लिए चार सौ पचास छात्र शामिल है। और बताया जा रहा है कि दोस्तों जो है विश्वविद्यालय तीस जून से पहले अंतिम वर्ष की परीक्षा के रिजल्ट का ऐलान करना है। इसके लिए विश्वविद्यालय द्वारा एक अप्रैल से तृतीय और पाँच अप्रैल से दूसरे वर्ष की परीक्षा को आयोजित की जाएगी और परीक्षा में करीब सवा लाख छात्र शामिल होंगे। और जारी आंकड़ों के मुताबिक अंतिम वर्ष में जो है साठ हजार जबकि द्वितीय वर्ष की परीक्षा बासठ हज़ार छात्रों के शामिल होने की संभावना जताई गई है। पहली परीक्षा सुबह सात से दस बजे होगी और दूसरी पारी की परीक्षा दोस्तों जो है ग्यारह से दो बजे तक दोपहर के जो है देखने को मिलेगी। वही दोस्तों अंतिम पाली की परीक्षा तीन बजे से लेकर शाम छः बजे तक जो है आयोजित होगी। वही दोस्तों अगली न्यूज़ की बात की जाए तो वो आ रही है एमपी में ड्रोन स्कूल को लेकर। ग्वालियर में खुलेगा राज्य का पहला ड्रोन स्कूल, जानिए क्या है इसकी खास बात। एमपी में दोस्तों ग्वालियर के जो है राज्य का पहला ड्रोन जो है खोला जा रहा है और इसमें जो है स्कूल में कई तरह की तकनीकी सुविधा होगी। शिक्षा की दुनिया में एक नई शुरुआत के साथ इस स्कूल को खोला गया है और मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने केंद्रीय नागरिक उड्डयन मंत्री यानी कि ज्योतिरादित्य सिंधिया ने उद्घाटन समारोह में शामिल हुए और दोनों मंत्रियों ने जो इस उपलब्धि के प्रसन्नता व्यक्त की और साथ में तकनीकी के भविष्य में ऐसे स्थानों के महत्व के बारे में मीडिया से बात की है। पत्रकारों से बात करते हुए मुख्यमंत्री चौहान ने कहा कि ड्रोन तकनीकी युवाओं के लिए विशेष रूप से सीखने के लिए नए रास्ते खोलेगी। और वहीं दोस्तों इस कार्यक्रम में किसानों और छात्रों के साथ कई ड्रोन निर्माता, उत्साही सेवा प्रदाता और अन्य लोग भी शामिल हुए। इससे पहले मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया ने कहा था कि मध्य प्रदेश में पांच ड्रोन स्कूल बनाए जाएंगे। तो अगर आप भी दोस्तों ग्वालियर में तो आप भी इसका असर ले सकते हैं। वही दोस्तों अगली न्यूज़ की बात की जाए तो मध्य प्रदेश में मौसम को लेकर आ रही है। बताया जा रहा है कि मध्य प्रदेश में मौसम में जो है भारी बदलाव देखने को मिल रहा है और कई जगहों पर दोस्तों येलो अलर्ट तो कई जगहों पर अब गर्मी देखने को मिलेगी। और मौसम विभाग की ताज़ा अपडेट के मुताबिक बताया जा रहा है कि मध्य प्रदेश के ग्वालियर, अनूपपुर और साथ में दोस्तों शिवपुरी, गुना, दतिया, अशोकनगर, मुरैना, भिंड, श्योपुर, सीहोर, बैतूल, हरदा, बुरहानपुर, खंडवा, खरगोन, बड़वानी, उज्जैन, धार, देवास, नीमच, मंदसौर, टीकमगढ़ एवं निवानी जिलों में काफ़ी आंधी और बारिश का येलो अलर्ट जारी किया गया। और मौसम विभाग के अनुसार इन जिलों में लगभग 40 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से स्पीड चलेगी और आंधी चलने के और साथ में बारिश के साथ वज्रपात की संभावना है। वही दोस्तों पिछले 24 घंटों के दौरान भोपाल, इंदौर, उज्जैन और सहित में जो है भोपाल समेत दोस्तों कई जिलों में बारिश हुई है, जबकि बाकी अन्य जिलों में मौसम शुष्क रहा। और मौसम विभाग के अनुसार इन इस वक्त जो है तीन सिस्टम एक्टिव है। वर्तमान में अफगानिस्तान और पाकिस्तान पर एक पश्चिमी विक्षोभ, अरब सागर के कोंकण तट पर जो है केरल के तक जो है ट्रफ लाइन और उत्तरी गुजरात पर हवाओं के ऊपरी भाग में एक चक्रवात बना हुआ है, जिसके कारण मध्य प्रदेश में जो है मौसम अचानक बदलाव आ गया है। मौसम विभाग के अनुसार आज भी पश्चिम मध्य प्रदेश में भोपाल, इंदौर सहित अन्य संभागों में बारिश होने की संभावना और ग्वालियर, चंबल संभाग के जिलों के साथ सीहोर, बैतूल, हरदा, बुरहानपुर, खंडवा, खरगोन, बड़वानी, उज्जैन, धार, देवास, नीमच, मंदसौर, टीकमगढ़ और निवाड़ी जिलों में गरज चमक के साथ बारिश हो सकती है। वहीं दोस्तों मध्य प्रदेश के अनेक स्थानों पर अभी भी जो है काफ़ी ठंडा और सुहाना मौसम है, लेकिन ये ज़्यादा दिन नहीं रहेगा। आने वाले कुछ दिन के बाद दोस्तों एक बार फिर से गर्मी पड़ेगी और जिससे मध्य प्रदेश के कई इलाकों पर भारी से भारी गर्मी का प्रकोप हमें देखने को मिलने वाला है। आपके यहाँ पर दोस्तों मौसम कैसा है? अभी जो है आपके यहाँ पर गर्मी पड़ रही है या बारिश के जैसा मौसम हुआ है, कमेंट करके जरूर बताइएगा। और मध्य प्रदेश में मौसम का मिजाज जो है हर दिन बदल रहा है, ऐसे हमें काफ़ी कमेंट आ रहे हैं और बिजली कड़कने के साथ कई जगहों पर बारिश होने की संभावना भी जताई गई है। तो यह था मध्य प्रदेश का मौसमी सिस्टम और आज की ताज़ा ब्रेकिंग न्यूज़। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर करना और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना और हमें कमेंट करके बताइए कि आप मध्य प्रदेश के कौन से जिले, गाँव या शहर में रहते हैं, यानी कि आप मध्य प्रदेश में कहाँ पर रहते हैं, कमेंट करके जरूर बताइए।